हेलो, मैं doctor Rao, doctor Rao aesthetic से मैं एक Plastic Surgeon हूँ और आज जो हम बताने जा रहे हैं आपको वो है Vaginal Tightening. इसके बारे में पहले भी हमने video बताए हैं। आज हम ऐसे पांच तरीके बताएंगे जिससे वेजाइना को टाइट किया जा सकता है। इनमें से कुछ तरीके काम करते हैं और कुछ तरीके काम नहीं करते, लेकिन वो मार्केट में अवेलेबल हैं। ये आपको बताने का यही मकसद है कि आप इसमें सही तरीके को अपनाओ, जो गलत अनसाइंटिफिक तरीका है उसमें पैसे और वक्त बर्बाद ना कीजिए। तो जो सबसे पहला कॉमन तरीका बताया जाता है मार्केट में होता है वो है कि या तो कोई किसी तरह की टैबलेट्स या दूसरा किसी तरह की क्रीम आप वेजाइना में लगाएंगे तो उससे आपकी वेजाइना टाइट हो जाएगी। ये सबसे बड़ा झूठ है। ज़्यादातर Creams और ये जो टैबलेट्स है, टैबलेट्स तो बिल्कुल ही असर नहीं कर सकती, क्योंकि टैबलेट आप खाएंगे तो उसको क्या पता कि कौन से बॉडी के एरिया को उसने टाइट करना है। उनके अंदर कुछ डाल के तो दिया नहीं गया कि वो जाके वहाँ पे वेजाइना में टारगेट करे, वो तो आपके बॉडी के सभी ऑरिफिसेस में टारगेट करेगी, मुंह पे भी करेगी, कानों में भी करेगी, आंखों नाक के छिद्र में भी करेगी, पीछे भी करेगी। तो उसको क्या पता कि वेजाइना को टाइट करना है। तो ये तो सबसे बड़ा फ्रॉड है कि कोई टैबलेट वेजाइना को टाइट करने के लिए आप खाएं। दूसरा है कि क्रीम लगाना, उस स्पेसिफिक एरिया पे बहुत क्रीम लगाई जाती हैं। बेसिकली ये ईस्ट्रोजन या हार्मोन क्रीम होती हैं या इसके अंदर कुछ हर्ब्स होती हैं। आप चाहे तो, हालांकि इन Creams को वेजाइना में डालने का फॉरेन बॉडी को ये होता है कि वो वेजाइना में इन्फेक्शन कर सकती है, लेकिन फिर भी अगर आप इसको करना चाहते हैं तो करके देख लें। एक दो तीन महीने ट्राई करने में कोई नुकसान नहीं है। आप पाएंगे इसको लगाने के बाद कि ये व्यर्थ में ही आपने एक एक्सरसाइज की, लेकिन क्योंकि इसको करना इजी है तो फिर भी आदमी एक बार ट्राई कर लेना चाहिए। लेकिन मेरी राय ये है और हम ये बताते हैं कि इसमें कोई साइंटिफिक बेसिस नहीं है कि किसी क्रीम को वेजाइना में लगाया जाए और वो उसमें असरदार साबित हो। तो टैबलेट और Creams ये दोनों फ्रॉड हैं इसके ज़्यादा, क्योंकि लगाने इजी होते हैं, करने इजी होते हैं, इसलिए इस तरह के डिफरेंट प्रोमिसेस के साथ इसको बेचा जाता है मार्केट में। लेकिन इसको आप लगा के आपको कुछ भी फर्क महसूस नहीं होगा। तीसरा तरीका है एक्सरसाइज करना। एक्सरसाइज पेल्विक फ्लोर के एक्सरसाइज, जिसको कीगल एक्सरसाइजेस भी कहते हैं, वो आप कर सकते हैं। कीगल एक्सरसाइज से ये होता है कि वहाँ के जो मसल्स हैं वेजाइना के आसपास के, वो स्ट्रेंथ आ जाती है, उनकी होल्ड करने की ताकत बढ़ जाती है, आपका पेशाब पे अच्छा कंट्रोल हो जाता है। सेक्स करते वक्त मसल्स में स्टिफनेस होती है, मसल्स की जो वेजाइना की जो अंदर का जगह है उसको वो कम नहीं करते, लेकिन सेक्स करने की जो मसल्स हैं उनको वो स्ट्रेंथन कर सकते हैं। कीगल एक्सरसाइज आप यूज़ कर सकते हैं, उससे वेजाइना तो टाइट नहीं होगी, लेकिन आसपास की मसल्स टोन अप हो जाएंगी। कीगल एक्सरसाइज आपको इंटरनेट में मिल जाएंगी या कि आपको किस तरह से करनी है। इसको आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। और अगर इसके साथ Vaginal Tightening कर दी जाए कीगल एक्सरसाइज के साथ तो वो सोने पे सुहागा हो जाता है। तो Kegel exercise, yes, Kegel exercise वहाँ पे मदद करती है वहाँ की मसल्स को टाइटन अप करने के लिए, उनको बेटर करने के लिए, लेकिन ये कहना कि उससे वेजाइना की जो कैविटी है वो कम हो जाएगी, वो सही नहीं है, वो सही बिल्कुल भी नहीं होगी। तो कितने भी बहुत से मैंने देखा है कि लोग ये बोलते हैं कि हाँ कीगल एक्सरसाइज करो, साथ में ये क्रीम लगा लो। कीगल एक्सरसाइज तो आप ज़रूर करिए क्योंकि एक्सरसाइज करना तो अच्छा ही होता है, लेकिन क्रीम लगा के आप देख सकते हैं फ़ायदा बिल्कुल नहीं होगा। क्रीम, ऑयल वगैरह कुछ भी करके देख लीजिए, Vaginal Tightening नहीं होगी। चौथा तरीका होता है लेज़र को यूज़ करना। Laser Vaginal Tightening के लिए आ चुके हैं जो असरदार भी होते हैं, लेकिन उनका नुकसान और फ़ायदा दोनों आप सुन लीजिए। उसके मल्टीपल सेशन लेने पड़ते हैं। मल्टीपल सेशन वो बेसिकली वेजाइना के अंदर जाके एक हीट प्रोड्यूस करते हैं। हीट प्रोड्यूस करने से वेजाइना कॉन्ट्रैक्ट होती है धीरे धीरे, लेकिन ये कॉन्ट्रैक्शन, ये tightening बहुत लिमिटेड होती है। ऊपर की एरिया थोड़ी सी टाइट हो जाती है, ऊपर की जो लेयर होती है वेजाइना की वो थोड़ी हार्ड हो जाती है, तो ऐसा फील होता है कि टाइट हो गई है। इसका इफेक्ट मिनिमल होता है, मल्टीपल सेशन चाहिए होते हैं, बहुत महंगा पड़ता है, ये आपको बार बार जाके कराना पड़ता है। और इसका लगभग आम तौर पर मैं क्लिनिक टू क्लिनिक वेरी करता है, लेकिन ये फिर भी आपको साठ सत्तर हज़ार तक में जाके ये Vaginal Tightening पड़ती है और इसका जो इफेक्ट है वो भी मिनिमल होता है। तो Vaginal Tightening का लेज़र है तो एक तरीका, लेकिन वो थोड़ा कम असर करता है और महंगा ज़्यादा होता है। फ़ायदा ये है कि किसी तरह का आपको निशान नहीं, आपने कराया, कोई टाका नहीं, कुछ भी नहीं, आप सीधा जाके करा सकते हैं। लास्ट जो सबसे ज़्यादा इसका रिलायबल तरीका है वो है Vaginal Tightening का प्रोसीजर, यानी सर्जरी से कर देना, जिसमें सबसे अच्छी बात है, मैं अपने क्लिनिक की बात कर रहा हूँ कि हम इसमें किसी तरह का बेहोश नहीं करते, किसी तरह का पीठ में टीका लगा के सुन नहीं करते, सिर्फ वेजाइना के अंदर एक क्रीम डाल दी जाती है जिससे वेजाइना पूरी सुन हो जाती है। फिर दो जो एक्स्ट्रा वेजाइना है, सपोज ये वेजाइना है, तो ये जो एक्स्ट्रा वेजाइना है नीचे का एरिया है उसको निकाल दिया जाता है और दोनों को ऐसे बंद कर दिया जाता है, दोनों एजेस को। जितनी एक्स्ट्रा वेजाइना की म्यूकोजा होती है या वेजाइना की जो बढ़ चुकी होती है उसको निकाल के वेजाइना को क्लोज कर दिया जाता है। जो टाके होते हैं वो अंदर ही अंदर घुल जाते हैं, उनको निकालने की ज़रूरत नहीं होती। एक महीने के बाद आप अपनी नॉर्मल सेक्सुअल एक्टिविटी रिज्यूम कर सकते हैं। इस प्रोसीजर को करा के आप सीधे घर जा सकते हैं, इसके लिए आपको कोई रुकने की ज़रूरत नहीं है कहीं पर भी। आधे घंटे का वेट करने के बाद आप सीधा घर जा सकते हैं, किसी तरह का कोई परेशानी नहीं होती, कोई ब्लीडिंग नहीं होती, पेन बिल्कुल भी नहीं होता सर्जरी कराने के बाद Vaginal Tightening की। और एक ये सेफ प्रोसीजर है वेजाइना को टाइट करने का और सबसे ज़्यादा इफेक्टिव प्रोसीजर है। सबसे सस्ता पड़ गया, इन द सेंस लेज़र से सस्ता पड़ता है, सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होता है। और इसके साथ अगर आप कीगल एक्सरसाइज करेंगे तो मैंने जैसे कहा कि सोने पे सुहागा हो जाएगा कि वेजाइना भी कम हो गई और कीगल एक्सरसाइज से वहाँ के अपने मसल्स को भी स्ट्रॉन्ग कर लिया, तो दोनों करने से बहुत ज़्यादा फायदा होता है आपको और आपके पार्टनर दोनों को ही सेटिस्फेक्शन इसमें कराने के बाद मिलती है।
ये एक रिलायबल सर्जरी है, सेफ सर्जरी है, लेकिन मेरी आपसे दरखास्त है कि इसको ठीक जगह पे ही कराएं, सही सेंटर पे ही जाके कराएं, किसी डॉक्टर पे जो इसको रेगुलरली करते रहते हैं। ऐसे किसी के पास ना जाएं क्योंकि ये सेंसिटिव एरिया होता है, इसके आसपास भी इंपॉर्टेंट एरियाज होते हैं। पोटी करने का रास्ता, लैट्रिन करने का रास्ता भी जस्ट इसके पीछे ही होता है। तो आप इसको ठीक डॉक्टर पे कराएं तो ये बहुत सेफ प्रोसीजर्स है, प्रोसीजर है, इसमें किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं आती। हमारे पास सैकड़ों फीमेल्स आके ये सर्जरी करा चुकी हैं। हमारा क्लिनिक वैसे मैं बता दूं, जो video देख रहे हैं पहली बार, जिनको नहीं पता, ये Gurgaon में है जो दिल्ली के पास पड़ता है, दिल्ली एयरपोर्ट के पास, और अदरवाइज महीने में एक दिन मैं लखनऊ में भी ये सर्जरी करता हूँ। आपने अपना एक video सुनने के लिए टाइम दिया, इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ। आपने ये video देखा उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.